हेलो दोस्तों, नमस्कार, हरे कृष्णा, स्वागत करता हूँ आपके और हमारे चैनल Flame Sports में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एफ्रो बास्केट के बारे में, जहाँ पे एवरी कोस्ट वर्सेस तुनिशिया के बीच जो मैच होने वाला है उसके बारे में। तो आपने यार देखा होगा कि दोनों की दोनों टीम अनबीटन टीम है, एक भी दोस्तों मुकाबला नहीं आ रही है, ठीक है। एवरी कोस्ट की बात करो तो उसके पास कोस्तिलो है और जहाँ पे तुनिशिया की बात करो तो साला मिर्जी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो तुनिशिया भी दोस्तों एक भी मैच नहीं आ रही, तो ये मैच दोस्तों ऐसा होने वाला है कि कोई एक टीम जो है मैच हारने वाली है। दोस्तों कल ही इन दोनों टीम्स ने एक मैच खेला था, दोनों की दोनों जीती थी, तो उसका स्टेट्स हम जानेंगे, उसके मुताबिक हम ड्रीम इलेवन टीम के बारे में बात करेंगे, तो आपको ये वीडियो पूरा देख लेना है। ये दोस्तों एवरी कोस्ट का रिकॉर्ड है लास्ट गेम का, जिसने दोस्तों पिछले गेम में टेन पॉइंट के मार्जिन से सेनेगल को हराया था, यानी कि यूसुफ योगी जियांग की टीम, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे जो है कोस्तिलो ने डबल डबल लगाया था, वो भी तीन ब्लॉक और दो स्टील के साथ। उसके बाद दोस्तों निसरे मिमी जो उसका स्मॉल फॉरवर्ड है, उसने पंद्रह पॉइंट चार रिबाउंड और दो स्टील किया था। बाकी दोस्तों स्टार्टिंग लाइनअप में आने वाले खिलाड़ी ने किसी ने भी स्टील ब्लॉक नहीं किया था सिवाय इन दो खिलाड़ी के अलावा। दोस्तों यहाँ पे दोस्तों लेंड्री ईडी जो है उसका शूटिंग गार्ड है, जिसने दोस्तों छः पॉइंट चौदह रिबाउंड लिया था। दोस्तों केबे की बात करूँ, ये भी शूटिंग गार्ड है, दो पॉइंट चार रिबाउंड तीन असिस्ट स्कोर किया था। और फफाना की बात करूँ, ये उसका दोस्तों स्मॉल फॉरवर्ड है, बहुत ही अच्छा है और सिर्फ सत्रह मिनट ही खेला था। उसका डायबाइट की बात करूँ दोस्तों, उसका पॉइंट गार्ड है, चौदह पॉइंट वन रिबाउंड तीन असिस्ट स्कोर किया था। और केड्रिक बाह की बात करूँ तो नाइनटीन मिनट में छः पॉइंट पाँच रिबाउंड दो असिस्ट और दो स्टील किया था। ये दोस्तों उसका सेंटर होने वाला है। और कोनाता की बात करूँ दोस्तों, ये उसका बैकअप पॉइंट गार्ड है, अठारह मिनट तीन पॉइंट दो रिबाउंड, ये फ्लॉप हुआ था, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो तुनिशिया की, तुनिशिया में दोस्तों रोमधाम है, रोमधाम दोस्तों उसका पावर फॉरवर्ड खेलने वाला खिलाड़ी डबल डबल में माहिर है। और दोस्तों एमरोल, एमरोल उसका शूटिंग गार्ड है, चौदह पॉइंट और टेन असिस्ट स्कोर किया था। और साला मेरी दोस्तों ट्वेंटी एट मिनट खेलने के बावजूद भी उसने पाँच ब्लॉक किया था, चौदह पॉइंट लिया था, छः रिबाउंड लिया था और तीन स्टील किया था, एक काफ़ी अच्छी बात है। मेब्रुक दोस्तों उसका शूटिंग गार्ड है, नौ पॉइंट दो रिबाउंड तीन असिस्ट स्कोर किया था। और एबाड़ा दोस्तों उसका मेन पॉइंट गार्ड है, बहुत ही अच्छा दोस्तों पॉइंट गार्ड है। अगर दोनों टीम का कंपेरिजन करें तो सबसे बेस्ट पॉइंट गार्ड ये रहने वाला है, चौदह पॉइंट छः रिबाउंड और चार असिस्ट जिसने लास्ट गेम में स्कोर किया था। और बेंच से आकर दोस्तों स्लिमी ने सत्रह मिनट, गैजा दोस्तों ग्यारह मिनट खेला था। बाकी को दोस्तों उतना अच्छा कोई टाइम नहीं मिला था, आप एक बार चेक कर लेना। फ्रेंड्स सिंपली से आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे लाइन अप अपडेट मिल जाएगा सारे बास्केटबॉल मैचेस का, और ड्रीम इलेवन की टीम आपको यहाँ पे अपडेट मिल जाएंगी। उसी टीम का विनिंग रिकॉर्ड की बात करूँ दोस्तों, पिछले मैच में हमने ग्रैंड लीग विन किया था, वो भी फर्स्ट रैंक से, तो ये सारे विनिंग दोस्तों हमारे मेंबर्स की है। तो आप भी कुछ इसी तरह से विन करना चाहते हो तो ज्वाइन जरूर करिए हमारा टेलीग्राम चैनल दोस्तों, बिल्कुल ही फ्री है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओ, टेलीग्राम चैनल की लिंक मिलेगी, ज़रूर ज्वाइन कर लो। मैंने दोस्तों इस मैच में कुछ आपके लिए ग्रैंड लीग की पिक्स बता के, यानी कि दोस्तों ग्रैंड लीग की कोई नई नई पिक्स ट्राई करके आपको एक ग्रैंड लीग की टीम बना के दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो ध्यान से देखना। तो यहाँ पे दोस्तों डायबाइट की बात करूँ तो दोस्तों मैंने इस बार ट्राई किया, आगे मैं आपको ये भी बताऊंगा किस तरह से आप कोनाते पिक कर सकते हो, किस तरह से अबाड़ा पिक कर सकते हो।
इन तीनों में से सबसे बेस्ट तो ए बड़ा रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों लास्ट के गेम में ये दोनों प्लेयर्स ने बेंच से खेला था, ठीक है, तो एक दिक्कत की बात रहेगी। उसके बाद एमरोल, ईडी और मेब्रुक, मेब्रुक ने स्टार्ट किया था, ईडी ने स्टार्ट किया था, रोल ने स्टार्ट किया था, तीनों ने दोस्तों लास्ट गेम में स्टार्ट किया था। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे तो कोई उतना अच्छा नहीं है सिवाय दोस्तों यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो जोजवा है और फोफाना है। फोफाना दोस्तों इस मैच की दोस्तों स्मॉल फॉरवर्ड में जो है वो हमारे मैच में इसने ट्रंप कार्ड पिक रहने वाला है, क्योंकि अगर इसको थोड़ा सा भी तीस मिनट के आसपास टाइम मिला तो ये काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करने वाला खिलाड़ी है, तो ये ट्रंप कार्ड पिक है। और यहाँ पे दोस्तों ये ट्रंप कार्ड पिक है एबाड़ा, ठीक है, तो ये ध्यान में रखना है आपको। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दोस्तों कोस्तिलो है और रोमथाम को पिक किया। अगर आपने दोस्तों रोमथाम को पिक किया है तो दोस्तों रोमथाने को पिक किया तो मेजरी को आप पिक नहीं कर सकते, क्योंकि उसका क्रेडिट अठारह हो गया है और क्रेडिट इश्यू आने वाला है। यहाँ पे सीबाह को दोस्तों मैंने पिक किया, लास्ट गेम में वो खेला था, इसकी वजह से मैंने उसको पिक किया है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों टीम का प्रीव्यू आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे दोस्तों एसपी कोस्तिलो को रखा है, वाइस कैप्टन रोमथान को रखा है, ठीक है। अभी दोस्तों आगे और भी बात करेंगे कि आप यहाँ पे किस तरह से साला मेजरी को ले सकते हो। दोस्तों ये दूसरा कॉम्बिनेशन होने वाला है, जहाँ पे दोस्तों हमने डायबेट को नहीं, हमने कोनाते को ट्राई किया है और यहाँ पे दोस्तों एम रोल को ड्रॉप किया है और यहाँ पे उसकी जगह हम और प्लेयर्स ट्राई करने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो जोजो आ गया, स्लिमन आ गया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दोस्तों कोस्तिलो सेम रहेगा, रोमतम की जगह ये मेजरी आ गया और सीबा आ गया। तो कुछ इस तरह से आपको प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों एसपी कोस्तिलो वाइस कैप्टन मेजरी को रखा है मैंने। ये दोस्तों थर्ड कॉम्बिनेशन होने वाला है, इसमें दोस्तों ए बाडा आप देख सक, देख सकते हो ए आ गई है और कोनाते मैंने लिया है। कोनाते की जगह एडी को ले सकता है, लेकिन दोस्तों क्रेडिट नहीं था इसकी वजह से। एम रोल को लिया, मेब्रुक सेम रहेगा, स्लीमने सेम रहेगा, कोस्तिलो रोमथम और दोस्तों सीबा सेम रहेगा, ठीक है। तो ये प्रीव्यू आप देख सकते हो, star player vice captain same option रहने वाले हैं। तो भाई लोग ये फोर्थ कॉम्बिनेशन है जहाँ पे ये दो एक साथ आप ट्राई कर सकते हो, डायबर्ट और कोनाटे। रिस्क रहेगा क्योंकि दोस्तों दोनों के दोनों प्लेयर्स टाई बेंच से खेलने वाले खिलाड़ी है, तो इसकी वजह से बहुत ही रिस्की प्लेयर है दोस्तों, याद रखना इसको आपको रिस्की मान के ट्राई करना है। एम रोल नहीं लिया, ईडी को लिया, मेब्रुक को लिया है। यहाँ पे स्लीमने रहेगा, कोस्तिलो रहेगा, मेजर रहेगा, सीबा रहेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप ट्राई कर सकते हो। तो बाकी तो दोस्तों इसमें कोई खास ऑप्शन नहीं है, आप डायबेट की जगह दोस्तों एन एन जोजोआ ट्राई कर सकते हो, ये भी अच्छा रहेगा। अगर स्टार्ट करेगा तो प्रीव्यू आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो आई होप आप समझ गए होंगे। आगे जो कोई भी इन्फॉर्मेशन मिलेगा हो दोस्तों मैं टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा। तो टेलीग्राम चैनल दोस्तों अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल बहुत ही अच्छा है, ज्वाइन जरूर करें, ठीक है। तो bye bye friends, Hare Krishna, take care.